हाई फ्रेंड नमस्ते मैं कल्यानी आज लिखके आई रोस्टेट फुल गोबी की सबजी इसलिए छोटा छोटा फुल गोबी मैंने चार लिया यह मैं साबुद बनाऊंगे पहले से साप करके पिछे का तंडी काटके उसको धोके लिया अब देखिए नमक मिर्ची पाउडर ह नीरा पाउडर साबुद जीरा घी और यह इलाइची छोटी इलाइची और यह लॉंग और यह दारचीनी और यह तेज़ पत्ता दो लिया और तीन टमाटर में पीस के लिया और यह दही फेट के लिया और अद्रक और मिच्ची का पेस् और यह काजूट पीस के लिया अब शुरू करते हैं देखिए गैस चला दिया इसमें मैंने कराई में पानी लिया उसमें फुरी सी नमक डाल के गोवी जो साबुद बनाऊंगी इसलिए इसको थोड़ा उबालूंगी इसको कम से कम दस मिनिट अधिके गोवी उबालना हो ग देखिए मैं ज्यादा तेल में फ्राई कर रही हूं दो दो पर के कर रही हूं छोटा कराई में इसलिए लिया थोड़े तेल में अच्छा से फ्राई हो जाएगा फ्राई हो गया मेरा गोवी अब देखिए कराई में थोड़ दो चम्मच रिफाइंड और लेके उसमें चार टेबिल स्पूंजे से देशी घी डाल दिया तेल गरम हो गया साबूत जीरा और तेज़ पत्ता डाल दी मैंने अब मैं जो खरा मसाला लिया खराम मसाला वो डाल दूंगे देखिया एलाईची दाचीनी और देखिए ये अद्रक और हरी मिर्ची पेस्ट अगर कोई प्याज डालना चाहेगा तो इस ट्रेम प्यास पेस्ट डालना है थोड़ी सी प्यास फ्राई हो जाए तब लस्द आप देखिए मैंने इसके मीर्ची पाउडर हल्दी पाउडर डाल दिया जिरा पाउडर डाल दिया अब देखिए टमाटर जो पीस के लिए वो भी डाल दिया देखिए टमाटर डालते ही मैं थोई सी नमक डाल दूँगी क्योंकि टमाटर भी अच्छी तरह से भुन जाएगा आप देखिए काजू जो पीस के लिए काजू पेस्ट डाल दिया इसको कंटीनिव चलाना है नीचे लग जाता है नहीं तो मैं दही डालूँगी इसलिए आज सिम कर दिया बिल्कुल दही भी फेट के लिए नहीं तो दही फट जाता है अब सिम आज पर इसको थोड़ी देर चला के कंटीनिव चलाएंगे अच्छा से फ्राई हो जाए मसाला सारा तब जाके मैं इसकी पानी डालूँगी देखिए जि अब मैंने फ्राई करके लिया था ओबी डाल दिया डाल के पांच मीनित तक धक के पकाऊंगी उसके बाद देखिए पांच मीनित हो गिया अब मैं इसमें चीनी डालूँगी यह बिल्कुल बैंगोली तरीके से है अब गरम मसाला थोड़ा सा डालूँगी बन गया मेरा रो हुआ है